हेलो एब्रिवन, स्वागत है आपका हमारे चनल आपका रसोई घर में आज हम बनाने जा रहे हैं साम का हलका चटपटा और मसालेदार नास्ता आलू फ्राई इस आलू फ्राई को बनाने के लिए हमने चार बड़े साइच के आलू को छील कर कुछ इस तरीके से क्यूब्स में काट लिया है इसे चले सुरू करते हैं आलू फ्राई बनाना इसके लिए हम एक बाउल लेंगे और उसमें थंडा पानी लेंगे पानी हमें कुछ इतना लेना है जितना में कि ये जो आलू है वो पूरा डूब जाए एक बार हम इसे हाथों से कुछ इस तरीके से मसल देंगे और इसे पांच मिनट तक छोड़ देंगे इससे क्या होगा कि आलू के अंदर का जितना भी स्टार्च है वो पानी में आ जाएगा अब हम एक मसाला त्यार कर लेते हैं इसके लिए बाउल में हम नमक लेंगे एक चमच नमक मैंने यहां पे लिया है आधा चमच कास्मेरी लाल मिर्च और एक चमच चाट मसाला लेंगे और इन सब को हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसे साइड में रख देंगे और फिर से चलते हैं आलू की तरफ अब फिर से हम एक बावल लेंगे और इसमें हलका गुनगुना पानी डालेंगे और पानी हमें इतना लेना है जितना में की आलू पूरा डूब जाए एक चमच नमक डालेंगे अब हमें क्या करना है कि हमने जो आलू को पानी में भींगो करके रखा था उसमें का पानी हम निकाल देंगे और फिर से उस आलू को हम इस गुन-गुने पानी में डाल करके 5 मिनद तक छोड़ देंगे इससे क्या हुआ कि आलू सॉफ्ट हो जाएगा और इसका स्टार्च और भी अच्छे से आलू से निकल जाएगा अब हम क्या करेंगे कि आलू को इस तरीके से एक स्टेनर या छनी पर छान लेंगे और उसके बाद हम एक cotton का कपड़ा लेंगे या फिर towel लेंगे और उसपे आलू को डाल करके उसे अच्छे से रब करते वे पोश लेंगे ताकि आलू के ऊपर का एक्स्ट्रा पानी जो है वो सब सूप जाएगा इससे क्या हुआ कि आलू जब हम fry करेंगे तो बहुत ही crispy बनेगा अब चलते हैं आलू को fry करने के process में यहाँ पर मैंने cooking oil लिया है उसे high flame पर गरम कर लिया है जब तेल पूरा गरम हो जाएगा तो gas का flame हम medium कर देंगे और उसमें आलू को डाल देंगे आलू को fry करते समय हमें ध्यान रखना है कि gas का flame जो है वो medium to high रहेगा और अब हम इसे तब तक fry करेंगे जब तक आलू जो है वो सुनहरे रंग्का नहीं हो जाएगा ये देखिए आलू जो है वो सुनहरे रंग्का हो गया है लगवग 5 मिन तक हमने इसे पलट पलट कर fry किया है तो अब हम इसे एक बर्दन में निकाल लेते हैं और इसके उपर जो हमने मसाला को तयार करके रखा था उसे हम इस पर डाल देंगे इस आलू फ्राई को एक बर आप इसे मेरे बताएगए तरीके से जरूर बनाए ये बहुत ही चटपटा बहुत ही क्रिस्पी बन के तयार होता है तो इसे आप सामके स्नेक्स में या फिर स्टार्टर के रूप में यूज़ करें और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, सेर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले वीडियो देखने के लिए थैंक्यू सो मच